Om और Shiv पार्टनर हैं in the ratio five is to three. उन्होंने Hari को पार्टनर बनाया है वन फोर्थ शेयर के लिए और आपसे कहा गया है बताइए बच्चों नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा of Om, Shiv and Hari. आपको सिर्फ इतनी सी इंफॉर्मेशन दे रखी है बच्चों और आपसे कहा गया नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बताइए इन तीनों का। तो ऐसे में बच्चों जहां ये कुछ नहीं बता रखा होता कि नए पार्टनर के लिए कौन सेक्रीफाइस कर रहा है और ना ही नया पार्टनर बता रहा है कि उसे अपना शेयर कैसे चाहिए फ्रॉम द ओल्ड partners, तो ऐसे ये माना जाता है कि जो नया पार्टनर है उसको उसका शेयर फर्म के द्वारा ही दिया जा रहा है। ठीक है, फर्म के टोटल प्रॉफिट शेयर को वन मान लीजिए, वन में से नए पार्टनर शेयर को हटा दीजिए, जो बचेगा उसे रिमेनिंग शेयर बोलिए और इस रिमेनिंग शेयर को पुराने पार्टनर से पुराने रेशियो में बांट दीजिए। ऐसा करने से उनका नया शेयर आ जाएगा। ठीक है, और सभी लोगों के नए शेयर को कंपेयर करके हम नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकाल लेंगे। ठीक है बच्चों, अब ये जो मैंने बोला उसको आप स्टेप बाय स्टेप देख भी लीजिए। आपको टोटल प्रॉफिट शेयर को वन मानना है। ठीक है बच्चों, फिर आपको निकालना है रिमेनिंग शेयर और ये जो रिमेनिंग शेयर है ये हमेशा one minus new partner share करके निकाला जाता है। न्यू पार्टनर का शेयर है वन फोर्थ, तो रिमेनिंग शेयर आ गया थ्री फोर्थ। अब इस रिमेनिंग शेयर को पुराने partners के पुराने रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, यानी Om और Shiv में जो उनका आपस का पुराना रेशियो है वो फाइव इज टू थ्री है, तो थ्री फोर्थ का फाइव बाई एट Om का नया शेयर हो जाएगा, थ्री फोर्थ का थ्री बाई एट Shiv का नया शेयर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से बच्चों हमको Om का नया शेयर मिल गया fifteen by thirty two, Shiv का नया शेयर मिल गया नाइन बाई थर्टी टू। हमें Hari का भी नया शेयर पता ही है because Hari तो नया पार्टनर है, बट उसका नया शेयर लिखा हुआ है वन फोर्थ। हम इस वन फोर्थ को लिख सकते हैं eight by thirty two because eight by thirty two कहिए या वन बाई फोर एक ही बात होती है। अब Hari के नए शेयर को एट बाई थर्टी टू लिखने से ये फ़ायदा होगा कि उसके जो शेयर है उसका डिनोमिनेटर भी वही हो जाएगा जो Om और Shiv के नए शेयर का डिनोमिनेटर है। ठीक है, फिर जब सबके नया शेयर का डिनोमिनेटर सेम होगा तो सभी के नए शेयर को हम आसानी से कंपेयर कर सकते हैं और नया रेशियो लिख सकते हैं। तो ये देख लीजिए बच्चों, Om का नया शेयर fifteen by thirty two, Shiv का नया शेयर नाइन बाई थर्टी टू और Hari का नया शेयर एट बाई थर्टी टू। तो इन सभी को कंपेयर करके कह सकते हैं नया रेशियो है fifteen is to nine is to eight. तो this is the answer. Clear बच्चों, तो नया रेशियो आ गया fifteen is to nine is to eight. X, Y और Z पार्टनर हैं in the ratio three is to two is to one. उन्होंने W को पार्टनर बनाया टेन परसेंट शेयर के लिए। आपसे कहा गया नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालिए। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले तो ये बात समझ लीजिए कि W का शेयर जो टेन परसेंट है उसको फ्रैक्शन में हम वन बाय टेन बोलते हैं। तो यानी W का शेयर है वन बाय टेन।
ठीक है बच्चों, और अब ये देखिए यहाँ पर कि क्वेश्चन में कहीं नहीं बताया गया कि W अपना शेयर X Y Z से कैसे एक्वायर कर रहा है, और ना ही ये बताया गया कि X Y और Z W के लिए किस तरह से सेक्रीफाइस कर रहे हैं of their profit share. Clear बच्चों? तो ऐसे में हम ये मानते हैं कि जो W का शेयर है वो उसको फर्म के द्वारा दिया जा रहा है। फर्म के टोटल प्रॉफिट शेयर को वन मान लेंगे, वन में से W के शेयर को माइनस कर देंगे और जो रिमेनिंग शेयर आएगा W का शेयर माइनस करके फ्रॉम द टोटल शेयर उसको X, Y और Z के पुराने रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, जिससे उनका पुराना सॉरी नया रेशियो आ जाएगा, नया शेयर आएगा पहले तो, नया रेशियो नहीं, और फिर सभी के नए शेयर को कंपेयर करके हम नया रेशियो निकाल लेंगे। ठीक है बच्चों, सभी के नए शेयर का मतलब X, Y, Z और W सभी के नए शेयर को कंपेयर करके हम नया रेशियो निकाल लेंगे। क्लियर बच्चों? तो हमारा सबसे पहला काम बच्चों टोटल प्रॉफिट शेयर को इक्वल टू वन मानना, और दूसरा काम रिमेनिंग शेयर निकालना। कैसे निकालेंगे? वन माइनस डब्ल्यू का शेयर, यानी one minus one by ten, जो कि निकल कर आएगा नाइन बाई टेन। अब हमें क्या करना है बच्चों, इस रिमेनिंग शेयर को X, Y, Z तीनों में बांट देंगे, जिससे उनका नया शेयर आ जाए। तो देखिए बच्चों, X का नया शेयर आ गया nine by ten into three by six, Y का नया शेयर आ गया nine by ten into two by six और Z का नया शेयर आ गया nine by ten into one by six. ठीक है बच्चों, ये कितना निकल के आएंगे? X का आएगा twenty seven by sixty, Y का निकल के आएगा एटीन बाई सिक्सटी और Z का आएगा नाइन बाई सिक्सटी। अब इनके नए शेयर तो आ गए हमारे पास twenty seven by sixty, eighteen by sixty और नाइन बाई सिक्सटी। W का नया शेयर तो हमारे पास पहले से ही है वन बाई टेन। अब इन सब के नए शेयर का डिनोमिनेटर है सिक्सटी और W के नए शेयर का डिनोमिनेटर है टेन, तो हम इसको भी सिक्सटी बना सकते हैं W के नए शेयर के डिनोमिनेटर को। वन बाय टेन को सिक्स बाई सिक्सटी लिख लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है, लोएस्ट टर्म में तो वन बाय टेन ही कहलाएगा, लेकिन उससे हमें ये फ़ायदा हो जाएगा कि सभी के नए शेयर को कंपेयर करना आसान हो जाएगा और नया रेशियो निकालना आसान हो जाएगा। तो W के नए शेयर को हम लिखेंगे वन बाय टेन या फिर सिक्स बाई सिक्सटी। अब सबके नए शेयर आ गए हमारे पास, X का भी, Y का भी, Z का भी और W का भी। तो सबके नए शेयर को कंपेयर करके हमारा नया रेशियो बना twenty seven is to eighteen is to nine is to six. ठीक है बच्चों, इसको और हम छोटा कर सकते हैं। देखिए ये सारे जो नंबर्स हैं इस रेशियो के वो सब थ्री से डिवाइड हो जाते हैं, तो इसको और छोटा करेंगे तो नया रेशियो हो जाएगा nine is to six is to three is to two, और वो हमारा फाइनल आंसर होगा। ठीक है बच्चों, तो हमारा नया रेशियो फाइनली हुआ nine is to six is to three is to two, और इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया बच्चों।